हेलो गाइस वेलकम बेक टू माय चैनल स्वाहगत है आप सब्सक्राइब कादर की तुझाने तो कैसे आप लोग आप लोग सभी अच्छे होंगे और अभी है सुपकस नो बज रहा है तो मैंने खाना वगेरा सब बना लिया और खाना बनाने के आद हम लोग ने बहुत देर ग सब्सक्राइब के लिए कभी नहीं बोलते हैं तो मैंने यह नोटिस किया कि साइद आज बीरू का तवियत खराब है इसके बज़ेशना बीरू और मैंने इनको बोला कि आपका आख आगया आइफलू हो गया तो इन्होंने बोला नहीं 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 मैं ज्यादा लेट सो के आइफलू देखके पता चल रहा है वो उधर वाला साइड का जो आख है उसमें थोरा सा स्वेलिंग टैप से आगया है तो पहचान लिया मैंने और इधर मैंने आभी सोप द्रिंक पिया है सोप द्रिंक का मतलब यह मत समझना कुछ अलग सोप तो आदा नहीं नहीं ग्रीन सोप का पानी था अचा सोप ब्रिंक वहीं है मेंने का टिफीन वगयरा सब पेक कर दिया अब थोड़ी दियर में कुलेंगे महासहर आफिस के लिए आपको फोटो कीछ लेती है ऐसे खारे तो देख सकते हैं यहां पर महां से खा रहे हैं फिर से फ्रूट खा रहे हैं खाने के बाद थोड़ा सा और मैं भी खा रही हूं क्योंकि फ्रूट मैं खाती हूं सुबसमों और यहां पर इनका मुबाइल भी चल रहा है पता नहीं क्या विरू थोड़ा सा खाने टेम को मुब तो आप लोग देख सकते हैं बड़ा बन गया है पूरा और काफी दिन से और जाता था यह तो अभी इतना दिख भी रहा है इतना दिख भी रहा है पर इतना बस एक बोटल के इसा भी दिख रहा था यह सब भड़ा हुआ था पूरा तो अभी मैंने फ्रीज बन कर दिया बन करने लिए एक गंटा हो गया तो पानी निकलना स्टार्ट हो गया है इस और मैं चाहते हूं कि पूरा पानी निकल जाए ताकि बन गया है और यहां पर सब्जी वगे रहा है पर वह सब खराब नहीं होगा मुझे पता है क्योंकि सब्जी अभी फ्रेस है तो यह बस निकल जाए बैसे इतना मतलब क्या ही बताओ इतना वह लग रहा है ना इसको छूट के पता है क्या याद आ रहा है जब हम लोग मनाली गये थे ना तो मनाली में ऐसे वरब था पर इसमें जैसे पानी जैसा चूट रहा है क्योंकि अभी बंध है पर मनाली अलब बहुत ही मस्त था ऐसे लग रहा था देखने में में तो उठा उठा कर खूब खेल रही थी बहुत मजा किया तो हम लोगोंने अभी अभी उस दिन हम ऐसा लग रहा था कि नारे यार घर कब जाएंगे चाहे वापस होटल की कब जाएंगे पर अभी वो अच्छा यादगार बन गया तो अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं पानी गरते रहे गा और इधर देख रही है हमें टीवी